आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो नमस्कार दोस्तों, हमारा प्रश्न है, नीचे दी गई प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक से, ठीक, क्या निकालिए, अर्ध आयु की गणना कीजिए। तो यहाँ पे देखो क्वेश्चन क्या दे रखा है कि प्रथम कोटि की अभिक्रियाओं के वेग स्थिरांक, मतलब ये वेग स्थिरांक दे रखे हैं और उनके अर्धायु काल की गणना कीजिए। तो पहला वेग स्थिरांक क्या दे रखा है, 200 सेकेंड इनवर्स, दूसरा दे रखा है 2 मिनट इनवर्स, तीसरा देखा है 4 ईयर इनवर्स। तो पहले का मात्रक क्या है, सेकेंड इनवर्स, दूसरे का मात्रक है मिनट इनवर्स, तीसरे का मात्रक है ईयर इनवर्स। तो ये प्रथम कोटि की अभिक्रिया है और मैं हमेशा बताया हूँ कि आपको कुछ चीज़ें याद करनी होंगी, कुछ फार्मूले याद करने होंगे रासायनिक बलगतिकी में। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। अब वेग स्थिरांक और अर्धायु काल में क्या संबंध होता है, ये ये होता है वेग स्थिरांक है ये, ठीक, ओके, के हमारा क्या है, वेग स्थिरांक है, ओके, ठीक, ओके, ये हो जाता है zero point six nine three divide by T half, ये क्या है हमारा अर्धायु काल, ठीक, अर्धायु है, ओके, ठीक है। ये हमारा फॉर्मूला बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद होना चाहिए, ठीक है, ओके। हम इस फॉर्मूले को क्या करते हैं, इस फॉर्मूले को हम क्या कर लेते हैं, याद कर लेते हैं, ठीक। ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, ठीक, हम इस फॉर्मूले को क्या करते हैं, याद कर लेते हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, ठीक है, ओके। अब इस फॉर्मूले की हेल्प से हम क्या करेंगे, इस फॉर्मूले की हेल्प से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। अब देखो पहला क्या कह रहा है, पहला बोल रहा है 200 सेकेंड इनवर्स, ठीक है, ओके। अब 200 सेकेंड इनवर्स की बात कर रहा है तो हम क्या करते हैं, k equal to zero point six nine three, ठीक, टी हाफ ये है। अब हमें अर्धायु काल निकालनी है और के दे रखा है, तो zero point six nine three divide by K हमारा क्या है, 200, ठीक, ओके, 200 सेकेंड है। अब तो हम इसको सॉल्व करके देखते हैं दोस्तों। तो जो हमने इसे सॉल्व किया ये हमारा निकल के आया टी हाफ, क्या निकल के आएगा पहले के लिए, निकल के आया zero point zero zero three four six, ठीक, सेकेंड, इतना निकल के आया। तो हमारा पहले क्वेश्चन का जो आंसर है ये है, ठीक है, ओके, ठीक, हमारे पहले क्वेश्चन का आंसर ये है। हम इसे क्या करते हैं दोस्तों, बॉक्स में करते हैं, ठीक, ये हमारा पहले क्वेश्चन का आंसर है। अब हमारा दूसरा क्या है, 2 मिनट इनवर्स, ठीक, दूसरे के लिए क्या दे रखा है, 2 मिनट इनवर्स। तो हमारा दूसरा क्या दे रखा है, के इक्वल टू हमारा दे रखा है 2 मिनट इनवर्स, ओके। अब इसे हम क्या करेंगे, हमें टी हाफ निकालना है, T half equal to zero point six nine three divide by K, के हमारा क्या है 2। अब इसे जब सॉल्व करेंगे हम, ठीक, जब इसे सॉल्व करेंगे, जब इसे सॉल्व किए तो हमारा टी हाफ कितना निकल के आ गया, टी हाफ हमारा निकल गया zero point three four six, ठीक, फाइव मिनट, इतने मिनट आ गए, ओके, ठीक है, इतने मिनट आ गए। अब इन मिनट को हम क्या करेंगे, ये हमारा आंसर हो गया, ठीक, zero point three, zero point three four six five, ये इतना दूसरे का आंसर। अब इसे भी हम आंसर को क्या कर लेते हैं, अपने बॉक्स में कर लेते हैं, ठीक, समझने में थोड़ा आसानी हो। अब तीसरा क्या कह रहा है, 4 ईयर इनवर्स, तीसरा क्या है हमारा, तीसरा कह रहा है 4 ईयर इनवर्स, तो के हमारा तीसरे के लिए क्या दे रखा है, 4 Year inverse, ठीक है दोस्तों। तो हमारा टी हाफ़ अर्धायु क्या हो जाएगा? अर्धायु आप देखिए zero point six nine three divide by four, ठीक। तो आप इसे सॉल्व करिए, जब इसे सॉल्व करेंगे तो हमारा टी हाफ़ आ जाएगा, कितना आ जाएगा? Zero point one seven three, ठीक ठीक है, इतनी ईयर, ठीक है, इतनी ईयर आ गया। तो हमारा क्या है, ये आंसर है, ठीक है, ओके। तो हमारा क्या है, ये ये आंसर है तीसरे वाले का, ठीक। तो मैंने हर एक चीज़ से आपको बताया कि कौन सी फार्मूले, कौन सी चीज़ याद करनी है, कहाँ से आपको एनालिसिस करनी है। तो आपको ये फार्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं हर एक क्वेश्चन में ये चीज़ बता देता हूँ आपको याद क्या करनी है, ठीक है। तो आप इस चीज़ को याद करिए, ठीक, इस चीज़ को याद करिए और बाकी सारे कॉन्सेप्ट आपको बन जाएंगे। तो ये फार्मूला आपको याद होना जरूरी है, तो इसे क्या करिए, रिमेंबर करिए, ठीक है, ओके ओके। तो मैं आशा करता हूँ ये पूरा क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।